हेलो एवरीवन, आज हम करने जा रहे हैं रैपिड रिवीजन कोर्स का सेकंड पार्ट। फर्स्ट पार्ट हमने कर लिया था, ठीक है, जिसमें हमने प्रीलिमिनरी के बारे में बताया था। अब सेकंड पार्ट में हम करेंगे पार्ट वन, ठीक है, सूट्स इन जनरल से रिलेटेड। ये आप जो देख रहे हैं, ये मैंने इसकी जो डिटेल्ड वीडियो बनाई थी उसका क्लिप है ये, ठीक है, स्क्रीनशॉट लिया था मैंने। अब इस ट्रिक को देख लेना, हालांकि अब मैं जैसे बताऊंगी वो आपको ईजी रहेगा समझना। तो देखो, सबसे पहले इसमें आता है कब कोर्ट में जाना चाहिए, है ना। जब आपके साथ कुछ इशू हुआ है, किसी ने आपके साथ ज़मीन का ड्रामा किया है, तो आपको क्या लगेगा कि अब तो कोर्ट में जाना पड़ेगा, है ना। तो कब कोर्ट में जाना है इसके बारे में कौन बताएगा? सेक्शन नंबर नाइन से फोर्टीन, इसी में रेस जुडिकाटा है, ठीक है, इसी में रेस सब जुडिस है, और बार टू फर्दर सूट और फॉरेन जजमेंट, इन सब चीज़ों से रिलेटेड है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं जल्दी से पाँच मिनट के अंदर। आ, मैं ट्राई करूँगी पाँच मिनट के अंदर मैं इसको कंप्लीट कर सकूँ। सबसे पहले है courts to try all civil suits unless barred. जब तक बार नहीं होता है तब तक सिविल सूट होना चाहिए। सिविल नेचर क्या होता है, ठीक है, सिविल नेचर को देख लेना कि देखो रिलीजियस राइट्स एंड सेरेमनीज से रिलेटेड नहीं होना चाहिए, तो वो क्या है, सूट सिविल नेचर का है, है ना। ऑफिसेज वगैरह से रिलेटेड एक्सप्लेनेशन वन में देख लो, और एक्सप्लेनेशन टू में ये है कि ज़रूरी नहीं है कि उस ऑफिस से फीस रिलेटेड हो, ठीक है, इसलिए वो सिविल नेचर का नहीं है, इसलिए नहीं बोल सकते हो। बस एक एक्सेप्शन है रिलीजियस राइट्स सेरेमनीज, ठीक है, एंटायरली कोई ऐसा क्वेश्चन जो रिलीजन से रिलेटेड हो, उससे रिलेटेड क्या होता है, वो सिविल सूट नहीं है। अदरवाइज अगर पार्शियली है तो भी वो सिविल सूट है। आप इसका वीडियो देख लेना लॉन्ग में, आपको आराम से समझ में आ जाएगा कि आपको मेंस में आंसर राइटिंग कैसे करनी है। नेक्स्ट इसके बाद आता है रेस सब जुडिस, यानी कि स्टे ऑफ सूट। ये स्टे ऑफ सूट कहाँ पे होता है? देखो, कोई भी कोर्ट ऐसी कोई भी प्रोसीडिंग या फिर ट्रायल नहीं चलाएगा जब सूट ऑलरेडी पेंडिंग है किसी और कोर्ट में, और वो जो दूसरा कोर्ट है वो उसके लिए रिलेटेड क्या करता है, उसके पास जूरिस्डिक्शन है कि वो रिलीफ ग्रांट कर सके, ठीक है। अब वो मैटर क्या होना चाहिए, मैटर डायरेक्टली सब्सटैंशियली इशू होना चाहिए प्रीवियसली इंस्टीट्यूटेड सूट से। दूसरी चीज़, सेम पार्टीज और सेम टाइटल होना चाहिए, ठीक है, ये दो चीज़ें होनी चाहिए, और साथ में सब्सटैंशियली डायरेक्टली इन इशू होना चाहिए। जैसा हमने रेस सब जुडिस किया है वैसा ही हम रेस जुडिकाटा करेंगे, बस इसमें डिफरेंस ये है कि उसमें रेस सब जुडिस में दोनों सूट्स पेंडिंग है और रेस जुडिकाटा में एक सूट जो है ऑलरेडी डिसाइड हो चुका है, जो इटैलिक्स में मैंने मार्क किया है, has been directly and substantially in issue in a former suit. बाकी same party same title competent court directly and substantially matter in issue same है। अब उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट यानी कि एक्सप्लेनेशंस आ जाती हैं, जो कि प्रीलिमिनरी सॉरी प्री एग्जाम्स में बहुत फेवरेट होती हैं एग्जामिनर्स के। एक्सप्लेनेशन वन में पुराना सूट के बारे में बात हो रही है, फिर पुराना सूट कहाँ पे है, कॉम्पिटेंट कोर्ट में है। सीरीज बनाते जाना, पुराना सूट कॉम्पिटेंट कोर्ट में है। मैटर क्या आया है, मैटर जो है, मैटर क्या क्या होता है, has been alleged by one party, denied या फिर एडमिटेड, वो सब मैटर हो जाते हैं, ठीक है। तो वन टू थ्री कंप्लीट हो गया। फोर आपको याद होनी चाहिए क्योंकि बहुत सारे एग्जाम्स में आ चुका है। कंस्ट्रक्टिव रेस जुडिकाटा क्या होता है? कंस्ट्रक्टिव रेस जुडिकाटा मतलब कि देखो, any matter which might not to have been a ground of defence और अटैक। डिफेंस जरूरी नहीं है कि तुम सिर्फ अटैक करो, डिफेंस वाला पॉइंट भी होता है ना, तो वो भी रेस जुडिकाटा में ही आ जाता है। तुमने एक बार बस अपने मुंह से शब्द निकाल दिया, वो रेस जुडिकाटा, ठीक है।
फिफ्थ वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, आजकल फिफ्थ वाला पूछ रहा है, delhi वाले बहुत ज़्यादा पूछ रहे हैं कि अगर रिलीफ क्लेम है, ठीक है, और एक्सप्रेसली ग्रांट नहीं की गई है तो उसको रिफ्यूज्ड माना जाएगा। एक्सप्लेनेशन सिक्स में है रिप्रेजेंटेटिव सूट्स के बारे में, ऑर्डर वन रूल एट में, ठीक है। तो जैसे रूल एट इवन नंबर है, वैसे सिक्स इवन नंबर है, इसमें गलती मत करना बिल्कुल भी। एक्सप्लेनेशन सेवन चाहे तो छोड़ दो, इसमें है the provision supply to a proceeding for the execution of the decree, ये जो प्रोविजन है ये एग्जीक्यूशन में भी लगते हैं रेस जुडिकाटा के। और एक्सप्लेनेशन एट, ठीक है, कि जो इशू है हर्ड एंड फाइनली डिसाइडेड है लिमिटेड जुरिस्डिक्शन के, ठीक है, वो भी रेस जुडिकाटा ऑपरेट करेगा, उसकी लिमिटेशन कोई बार नहीं करेगी कि नहीं इसकी लिमिटेशन एक रेस जुडिकाटा नहीं अप्लाई करेगी, ठीक है। Limited jurisdiction res judicata, limitation कहाँ हम पढ़ते हैं, लास्ट में पढ़ते हैं, वैसे इसमें लास्ट एक्सप्लेनेशन है। नेक्स्ट इसके बाद सेक्शन नंबर ट्वेल्व है, ट्वेल्थ क्लास में आप अट्ठारह साल के हो जाते हो तो आप बाहर जाने के लिए एलिजिबल हो जाते हो। वैसे ही बार टू फर्दर सूट है, अगर कॉज ऑफ एक्शन पे मना किया गया है तो उस पर आप सूट नहीं डालोगे। थर्टीन और फोर्टीन बात करते हैं फॉरेन जजमेंट जब कंक्लूसिव नहीं होते हैं। फॉरेन जजमेंट क्या होते हैं, बाहर से तुम की कोई फॉरेन डिग्री लेकर के आए हो, सेम पार्टीज के बीच में है, ठीक है, तो फिर ठीक है कंक्लूसिव है। पर कब कंक्लूसिव नहीं होते हैं, जब ज्यूरिसडिक्शन उनका दिक्कत दे रहे हो, जब मेरिट्स पे नहीं हो, या फिर incorrect view of international law, ठीक है, इंटरनेशनल law में कुछ लिखा है वो कुछ और अप्लाई कर दें, इंडियन law में कुछ और चल रहा है, उनका law कॉन्ट्रेरी जा रहा है, ठीक है, तो ये थर्ड पॉइंट हो गया। फोर्थ हो गया अपोज टू नेचुरल जस्टिस, ये प्री में बहुत पूछा जा सकता है, इसलिए आप इसको पॉइंट वाइज ज़रूरी नहीं है याद रखो। नेचुरल जस्टिस से अपोज है, फ्रॉड है, ब्रीच ऑफ एनी law. अब आप देखो प्री में अगर ऐसा क्वेश्चन आएगा तो आप समझ जाना कि ये क्वेश्चन को आप कैसे मार्क करोगे। जब भी कुछ गलत चीज़ लिखी होगी मतलब आपका आंसर वही होगा। Then इसके बाद फोर्टीन में है प्रिजम्पशन से रिलेटेड, कैसे प्रिज्यूम करोगे, अगर उसके पास सर्टिफिकेट है तो प्रिज्यूम कर दोगे, सर्टिफिकेट नहीं है तो प्रिज्यूम नहीं करोगे। इसी के साथ हमारा ये वाला पोर्शन कंप्लीट होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो please do like share comment and subscribe. मैंने चार मिनट में लगभग ये कंप्लीट करवा दिया है, रेस जुडिकाटा भी एक्सप्लेन करा दिया है। और अगर आपको डिटेल में पढ़ना है तो इसकी डिटेल्ड वीडियोस देखो ताकि आपको आंसर राइटिंग में हेल्प मिले और बेयर एक्ट से आपकी फेमिलियरिटी बढ़े, ठीक है। तो please do subscribe this channel. Thank you.